गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप सब अच्छे भी होंगे और स्वस्थ भी। मैं जीएम श्रीवास्तव आज के ऑनलाइन क्लास में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। बच्चों, आज हम कक्षा दस के हिंदी विषय से संबंधित कृतिका का पाठ JAURGE PANCHAM KI NAAK के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं इस पाठ का सार समझाने वाला हूँ, लेकिन मैं इस पाठ में कोई अतिरिक्त प्रश्न नहीं देने वाला, क्योंकि मुझे जहाँ तक लगता है कि इस पाठ के अभ्यास को यदि हम अच्छी तरह से कर लें तो अतिरिक्त प्रश्न की आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन पाठ का सार यदि आप ध्यान से सुने तो किसी भी प्रकार के अतिरिक्त प्रश्न जो थोड़े से बदलाव किए गए हैं अभ्यास प्रश्न के जैसे वे भी प्रश्न हैं, परंतु उसमें कुछ बदलाव किए गए हैं, इसके कारण हम उन्हें अतिरिक्त प्रश्न कह सकते हैं। लेकिन यदि पाठ का सार यदि ध्यान से आप सुने तो अतिरिक्त प्रश्नों के उत्तर आप आसानी से दे सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप सब इस पाठ के सार को ध्यान से सुनेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। कमलेश्वर द्वारा लिखित JAURGE PANCHAM KI NAAK पाठ एक प्रकार से सत्ता और सत्ता से अथवा सरकारी तंत्र से जुड़े हुए लोगों की मानसिकता को प्रदर्शित करता है। असल में इसमें सरकारी तंत्र का लोगों के लोगों द्वारा रानी के सम्मान में, यहाँ रानी रानी एलिजाबेथ द्वितीय जो भारत आने वाली थी, उनके सम्मान में की गई तैयारियों का वर्णन किया है। साथ ही इसमें पत्रकारिता जगत के लोगों पर भी व्यंग किया गया है तथा सफल पत्रकारिता को सार्थक रूप से उजागर भी किया गया है। तो इस पाठ का सार इस प्रकार से है। इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ द्वितीय अपने पति के साथ हिंदुस्तान आने वाली थी। सारे देश के अखबारें इस शाही दौरे की खबरों से भरी पड़ी रहती थी। लंदन से उड़ने वाली हर खबर यहाँ सुर्खियों में दिखाई देती थी। इस दौरे के लिए छोटी से छोटी बात पर भी सबकी निगाहें टिकी हुई थी। वहाँ का दर्जी इस बात से परेशान था कि महारानी हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल के दौरे पर कब कब क्या क्या पहनेंगी। उनके सेक्रेटरी, जासूस, फोटोग्राफर सब भाग दौड़ में लगे हुए थे। रानी ने 400 पाउंड खर्च करके हर हल्के नीले रंग की रेशमी सूट बनवाई थी, जिसकी खबर भी अखबार में छप गई थी। रानी की जन्मपत्री और प्रिंस फिलिप के कारनामों के अतिरिक्त अखबारों में उनके नौकर, बावर्ची, खानसामों, अंगरक्षकों और कुत्तों तक की तस्वीर छपी हुई थी।
दिल्ली में तो शाही सवारी के आगमन से धूम मची हुई थी। वहाँ की सदा धूल मिट्टी से भरी रहने वाली सड़कें पूर्ण रूप से साफ हो गई थी। इमारतों को सजाया गया था, संवारा गया था, पर एक बहुत बड़ी मुश्किल सामने आ गई थी। नई दिल्ली के JAURGE PANCHAM की मूर्ति का नाक नहीं था। कई राजनीतिक पार्टियों ने इस मूर्ति को लेकर आंदोलन किए थे, कई प्रस्ताव पास हुए थे, अनेक भाषण दिए गए थे और कई प्रकार के तर्क या बहस भी हुई थी कि JAURGE PANCHAM की नाक रहने दी जाए या हटा दी जाए। कुछ लोग इसके पक्ष में थे तो कुछ विपक्ष में थे। सरकार ने JAURGE PANCHAM की नाक की सुरक्षा के लिए हर हथियारबंद पहरेदार तक तैनात कर दिए थे, पर हादसा हो ही गया। इंडिया गेट के सामने वाली JAURGE PANCHAM की मूर्ति की नाक अचानक गायब हो गई थी। हथियारबंद पहरेदार अपनी जगह तैनात रहे, गश्त लगती रही, पर नाक चली गई। अब महारानी देश में आ रही थी और लाट की नाक न हो तो परेशानी तो होनी ही थी। देश की भलाई चाहने वाले वालों की एक मीटिंग बुलाई गई। <laughs> मीटिंग में उपस्थित सभी लोग इस बात से सहमत थे कि लाट या मूर्ति की नाक तो होनी ही चाहिए। यदि वह नाक न लगाई गई तो देश की नाक भी नहीं बचेगी, अर्थात देश की नाक भी कट जाएगी। उच्च स्तर पर सलाह मशवरे हुए। तय किया गया कि किसी मूर्तिकार से मूर्ति की नाक लगवा दी जाए। मूर्तिकार ने कहा कि नाक तो लग जाएगी, पर उसे पता होना चाहिए कि मूर्ति कहाँ की बनी है या कब की बनी है। उसके लिए पत्थर कहाँ से लाया गया था। पुरातत्व विभाग से जानकारी मांगी गई, पर वहाँ से इस बारे में कुछ पता नहीं चला। मूर्तिकार ने सुझाव दिया कि वह देश के हर पहाड़ पर जाएगा और वहाँ वैसा ही पत्थर ढूँढने का प्रयास करेगा जो मूर्ति में लगाई गई है या जिससे मूर्ति बनी है। आज्ञा मिल गई। मूर्तिकार हिंदुस्तान के सभी पहाड़ी प्रदेशों, पत्थरों की खानों का दौरा किया, पर कुछ दिनों बाद खाली हाथ वापस लौट आया। उसे वैसा पत्थर प्राप्त नहीं हुआ। उसने कह दिया कि वह पत्थर पूरी तरह से विदेशी है। मूर्तिकार ने एक सुझाव दिया कि देश में नेताओं की अनेक मूर्ति लगी थी, यदि उसमें से किसी एक की नाक लाट की मूर्ति पर लगा दी जाए या मूर्ति पर लगा दी जाए तो ठीक रहेगा। सभापति ने सभा में उपस्थित सबकी सहमति से ऐसा ही करने की आज्ञा दे दी, पर साथ ही सावधान रहने की बात भी समझा दी ताकि यह खबर अखबारों वालों तक न पहुँचे।
मूर्तिकार ने फिर देश भर का दौरा किया। JAURGE PANCHAM की खोई हुई नाक का नाप उसके पास तो था ही। उसने दादा भाई नौरोजी, गोखले, तिलक, शिवाजी और गांधी जी, सरदार पटेल इत्यादि, गुरु रविन्द्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस, राजा राम मोहन राय, चंद्रशेखर आज़ाद, लगभग सभी की मूर्तियों को अच्छी तरह से देखा परखा, सभी के नाक की नाप ली, पर सबकी नाक JAURGE PANCHAM की नाक से बड़ी थी। अर्थात उनकी प्रतिष्ठा किसी भी कीमत पर JAURGE PANCHAM की नाक से कम नहीं थी, उससे कहीं अधिक ही निकली। वे इस पर फिट नहीं बैठती थी। इस बात से बड़े लोगों में या बड़े नेताओं में खलबली मच गई। अगर JAURGE PANCHAM की नाक न लग पाई तो रानी के स्वागत का कोई मतलब नहीं होगा। मूर्तिकार ने एक आखिरी सुझाव दिया, एक ऐसा सुझाव जिसका पता किसी को नहीं लगना चाहिए था। देश की 40 करोड़ जनता में से किसी एक की जिंदा नाक काटकर मूर्ति पर लगा देनी चाहिए। यह सुनकर सभापति परेशान हुए, पर मूर्तिकार को इसकी भी इजाज़त दे दी गई। अखबारों में केवल इतना छपा कि नाक का मसला हल हो गया है और इंडिया गेट के पास वाली JAURGE PANCHAM की मूर्ति में नाक लग रही है। नाक लगने से पहले हथियारबंद पहरेदार फिर से तैनात किए गए। मूर्ति के आसपास का तालाब सुखाकर साफ पानी फिर से भरा गया। ताज़ा पानी डाला गया ताकि कोई लगाई जाने वाली जिंदा नाक सूख न जाए। अर्थात वहाँ पानी का व्यवस्था इसलिए किया गया क्योंकि वहाँ क्योंकि जिंदा नाक यदि लगाया जाए तो नमी बरकरार रहे, अर्थात वो सूखे नहीं। वह दिन आ गया जब अखबारों में छप गया कि JAURGE PANCHAM की जिंदा नाक लगाई गई है, जो बिल्कुल पत्थर की नहीं लगती। उस दिन अखबारों में किसी प्रकार का के उल्लास या उत्साह की खबर नहीं छपी, किसी का ताज़ा चित्र नहीं छपा। ऐसा लगता था जैसे JAURGE PANCHAM की जिंदा नाक लगाने से सारे देशवासियों की नाक कट गई थी, किसी की नाक नहीं बची थी। जिन विदेशियों ने हमारे देश में इतने लंबे समय तक गुलाम बनाकर रखा था, उनकी नाक के लिए हमने अपनी नाक कटवाने को तैयार हो गए। अर्थात हमने अपनी नाक काट ली उन लोगों के लिए जिन लोगों ने हमारे देश की नाक काट चुके थे या उन उनके कारण ही हमारे देश की नाक कट चुकी थी। बच्चों, यही था पाठ का सार। मुझे उम्मीद है कि आप सबको इस पाठ का सार अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और इसके आधार पर यदि आप अभ्यास के प्रश्न के उत्तर आप लिखते समय इसको भी आधार माने तो आप अच्छी तरह से अभ्यास के प्रश्नों को समझ पाएंगे या अभ्यास के प्रश्नों को लिखते वक्त इसका उत्तर आप अच्छी तरह से समझ पाएंगे। तो बच्चों, फिर मिलते हैं अगली कक्षा में। धन्यवाद।